नेक्स्ट टॉपिक हमारा है cyclic and non cyclic photophosphorylation. यानी कि जो कल हम पढ़ रहे थे लास्ट क्लास में हमने पढ़ा था कि भाई किस तरह से इलेक्ट्रॉन्स का फ्लो होता है, इलेक्ट्रॉन कैसे कैसे मूव करते हैं, किस किस कैरियर से होते हुए आगे जाते हैं, ठीक है ना। ये पढ़ा था हमने पीछे कल कि कौन सा कैरियर जो है इलेक्ट्रॉन्स का जो एक दूसरे को एक से ट्रांसफ़र करता है, या फिर ये देखा था हमने कि अपनी ऑक्सीडेशन रिडक्शन पोटेंशियल के हिसाब से लगे हुए थे सारे के सारे कैरियर्स, और इलेक्ट्रॉन जो है आपके वो फोटो सिस्टम सेकंड से फोटो सिस्टम वन से होते हुए एनएडीपी तक पहुंच रहे थे, ठीक है ना। ये पाथ देखा था हमने, जिसे हमने कहा था जेड स्कीम ये है। तो अभी क्या है कि यहाँ पर आपको एक एटीपी बनता हुआ दिखाई दे रहा होगा, एडीपी प्लस आईपी और एटीपी का फॉर्मेशन दिखाई दे रहा है। तो क्योंकि इस इलेक्ट्रॉन के फ्लो के में आपसे आपका होता ये है कि आपका एटीपी का फॉर्मेशन होता है, तो इसलिए इसको हम फोटोफॉस्फोरिलेशन कहते हैं। यानी कि लाइट की प्रेजेंस में एटीपी का फॉर्मेशन होना आपका फोटोफॉस्फोरिलेशन कहलाता है। तो ये दो तरह का होता है, एक तो साइक्लिक होता है, एक नॉन साइक्लिक होता है। साइक-, नॉन साइक्लिक का तो यही आपको डायग्राम जो कल मैं समझाया था वही होगा। मतलब नॉन साइक्लिक में तो इलेक्ट्रॉन जो एक बार चला गया वो आपका डायरेक्टली एनएडीपी के पास पहुंचेगा और वहां से वापस तो आएगा नहीं। फिर वो साइक्लिक आपका ऐसा होता है कि जिसमें इलेक्ट्रॉन का फ्लो जो है वो साइक्लिकली होता रहता है बार बार, जिसमें कि आपका NADPH2 form नहीं होता है। तो एक बार देख लेते हैं दोनों ही केस में क्या होता है, साइक्लिक में भी और नॉन साइक्लिक में भी कैसे फॉर्मेशन हो, कैसे फॉर्म होता है, कैसे ट्रांसफर होते हैं इलेक्ट्रॉन्स। नीचे दिया गया है, यहाँ दिया है कि living organism have the capability of extracting energy from oxidizable substances and store this in the form of bond energy. यानी कि जो लिविंग ऑर्गेनिज्म होते हैं वो ऑक्सीडाइजेबल जो सब्सटेंस होते हैं उनका ऑक्सीडेशन करते हैं, उसके अंदर से एनर्जी निकाल के एटीपी की फॉर्म में कन्वर्ट कर लेते हैं, ये लिखा है। And special substance like ATP carry this energy in their chemical bonds. ATP जो होता है वो अपना एनर्जी को केमिकल बॉन्ड्स में कैरी करता है। The process through which ATP synthesized by cell in mitochondria and chloroplast is name and the phosphorylation. यानी एटीपी का जो बनना है वो आपका क्या कहलाता है, फॉस्फोरिलेशन कहलाता है। एटीपी का फॉर्म होना फॉस्फोरिलेशन कहलाता है। ये माइटोकॉन्ड्रिया के केस में अगर आप बात करते हो तो वो कहलाता है आपका ऑक्सीडेटिव, ऑक्सीडेटिव photo sorry oxidative phosphorylation. और आपका यहाँ लाइट की प्रेजेंस में अगर क्लोरोप्लास्ट के अंदर फॉर्म होंगे एटीपी तो वो आपका कहलाएगा फोटो फॉस्फोरिलेशन, फोटो फॉस्फोरिलेशन, ठीक है ना। तो दो केस हैं, एक तो लाइट की प्रेजेंस में और एक बिना लाइट की प्रेजेंस के। तो माइटोकॉन्ड्रिया में एटीपी कैसे बनते हैं ये आप नेक्स्ट चैप्टर में समझोगे। यहाँ एटीपी का फॉर्मेशन आपका कैसे होता है वो हम अभी समझेंगे आगे चल के, ठीक है। तो यहाँ दिया गया है कि भाई photo phosphorylation is the synthesis of ATP from ADP in inorganic phosphate in the presence of light. यानी लाइट की प्रेजेंस में एटीपी का फॉर्मेशन होना आपका क्या कहलाता है, फोटोफॉस्फोरिलेशन कहलाता है। When the two photosystem work in series, जैसे हमने कल देखा था कि फोटोसिस्टम टू और वन जो है वो एक सीरीज में काम करते हैं, लाइक पी एस टू पहले आएगा, पी एस वन बाद में आएगा। A process called non cyclic photophosphorylation है, नॉन साइक्लिक फोटोफॉस्फोरिलेशन चलता है वहाँ, जैसे कि हमने कल देखा था लास्ट क्लास में। And the two photosystem are connected through an electron transport chain. दो फोटोसिस्टम आपके जो है वो इलेक्ट्रॉन ट्रांसपोर्ट चेन के थ्रू कनेक्ट रहते हैं। As seen earlier in the Z scheme, both ATP and NADPH2 are synthesized by this kind of electron flow. तो आपका जो डायरेक्ट जो पी एस टू से इलेक्ट्रॉन आपके जाते हैं और जब वो पी एस वन के पास पहुंचते हैं या फिर आगे N A D P H two के पास पहुंचते हैं तो वहाँ दो चीज़ें फॉर्म होती हैं। एक तो देखा होगा आपने डायग्राम में लिखा है एटीपी से एडीपी और एक आपका N A D P H two. और ऐसे में इलेक्ट्रॉन जो आपके यहाँ से गए हैं जिनको वाटर ने दिया था, सीधा सीधा हम यही समझ लेते हैं कि भाई वाटर ने इसकी इलेक्ट्रॉन की कमी पूरी करी थी और इलेक्ट्रॉन वाटर के यहाँ चले गए थे और फिर उसने आगे पहुँचा दिए और जाके फाइनली वो एन ए डी पी के पास चले जाते हैं। तो ऐसे में इलेक्ट्रॉन का फ्लो जो है वो एक डायरेक्शन में है, वापस इलेक्ट्रॉन नहीं आते। यहाँ आप देख सकते हैं दोनों फोटो सिस्टम ने भाग लिया है, पहले वाले ने भी यानी फोटो सिस्टम टू भी भाग ले रहा है, फोटो सिस्टम वन भी भाग ले रहा है और आपका N A D P H two बन रहा है और ए टी पी बन रहा है। तो ये यहाँ लिखा गया है आपका कि भाई अगर आप नॉन साइक्लिक इलेक्ट्रॉन फ्लो की बात करते हो, नॉन साइक्लिक फोटोफॉस्फोरिलेशन की बात करते हो, तो आपका एटीपी भी बनता है और N A D P H two बनता है, ठीक है ना। दूसरा आपका होता है साइक्लिक इलेक्ट्रॉन फ्लो। तो एक बार पहले आप साइक्लिक को थोड़ा सा समझ लीजिए, फिर इसको पढ़ेंगे। और एटीपी से एटीपी बनना ये अलग अलग चीज़ है, कैसे बनते हैं अभी के लिए तो आप ये समझ रहे हैं कि भाई केवल इलेक्ट्रॉन का फ्लो हो रहा है और एटीपी का फॉर्मेशन हो रहा है। तो इसके बाद आप समझेंगे कैसे हम इसको मान रहे हैं कि एटीपी बनता है इलेक्ट्रॉन्स के फ्लो से, तो वो हम अभी आगे समझेंगे। पहले आप साइक्लिक को समझ लीजिए, साइक्लिक का क्या है। तो देखिए मान लो कल हमने पढ़ा था कि भाई मान लीजिए इलेक्ट्रॉन जो थे आपके यहाँ साइटोक्रोम बी सिक्स एफ के पास पहुंचते हैं, ये आपको पता है। साइटोक्रोम बी सिक्स एफ से इलेक्ट्रॉन आपके जाते थे, कल हमने बताया था प्लास्टोसाइनिन के पास। प्लास्टोसाइनिन इलेक्ट्रॉन को आपके देता था यहाँ फोटो सिस्टम वन को, ये आपका है फोटो सिस्टम वन, पी एस वन, ठीक है। इसका रिएक्शन सेंटर है पी सात सौ, ये पी सेवन हंड्रेड। इसके एक्साइटेड इलेक्ट्रॉन आपके चले जाते हैं आगे। जब इसके इस एक्साइटेड इलेक्ट्रॉन लाइट एनर्जी की मदद से एक्साइटेड होकर आगे चले जाते हैं तो पीछे से जो इलेक्ट्रॉन आ रहे होते हैं आपके, वो इलेक्ट्रॉन ये ले लेता है, जो कि आपके कहाँ से आए होते हैं, फोटो सिस्टम टू से आए होते हैं, उनको ले लेता है। ये हमने कहा था इलेक्ट्रॉन आपके फेरेडॉक्सिन के पास चले जाते हैं यहाँ पर, ठीक है। तो अब आप समझने की कोशिश कीजिएगा कि भाई ये जो इलेक्ट्रॉन है फेरेडॉक्सिन के पास है, अगर मान लो आपका N A D P H two नहीं फॉर्म होगा, अगर मान लो N A D P H two नहीं बनाना है, या प्लांट के पास कार्बन डाइऑक्साइड की कंसंट्रेशन कम है, यानी डार्क रिएक्शन नहीं चल रही है, या ऐसा ऐसी बात है डार्क रिएक्शन फॉर्म नहीं होया, तो या फिर ऐसा है कि टेम्परेचर जो है इतना ज़्यादा है कि डार्क रिएक्शन नहीं चलेगी, क्योंकि डार्क रिएक्शन जो होती है वो आपकी टेम्परेचर सेंसिटिव होती है, वहाँ आपके एंजाइम्स होते हैं, तो ज़्यादा टेम्परेचर होता है तो डार्क रिएक्शन आपकी रन नहीं करती। तो ऐसे टाइम पर आपका होता ये है कि जो इलेक्ट्रॉन्स होते हैं जो फेरेडॉक्सिन के पास होते हैं उनको जाना होता है एन ए डी पी के पास, लेकिन वो वहाँ ना जा करके वापस से यहाँ प्लास्टोक्विनोन था उसके पास यहाँ आ जाते हैं ये, ठीक है ना। और आपको पता है कि जब प्लास्टोक्विनोन के पास इलेक्ट्रॉन आते हैं तो ये आपका क्या बना लेता है, प्लास्टोहाइड्रोक्विनोन, यानी प्लास्टोक्विनॉल, प्लास्टोक्विनॉल। और आपको कल बताया था मैंने एक बात कि भाई ये आपका प्लास्टोक्विनॉल जो कि मतलब अभी कन्वर्ट होगा पी क्यू एच टू में, फिर ये पी क्यू एच टू अगर इलेक्ट्रॉन आगे देता है तो अपनी जो हाइड्रोजन है उनको इधर ल्यूमेन में छोड़ देता है। किसकी ल्यूमेन में? थैलाकॉइड की ल्यूमेन में। ये हम आगे समझेंगे कैसे छोड़ता है, ठीक है। और इलेक्ट्रॉन जो है आपके देखो लगातार चलते रहेंगे, इलेक्ट्रॉन आपके इधर से इधर आएंगे, फिर आगे जाएंगे, फिर वापस जाएंगे, फिर ये साइक्लिक हो गया। साइक्लिक में क्या हो रहा है, केवल आपका फोटो सिस्टम वन भाग ले रहा है। साइक्लिक में एटीपी बनते हैं, साइक्लिक में N A D P H two नहीं बनता है, देख सकते हैं, क्योंकि इलेक्ट्रॉन आगे गए ही नहीं। वो इलेक्ट्रॉन का फ्लो जो है वो लगातार लगातार बार बार वैसे ही उसी पाथ से होता रहता है। P Q cytochrome B six F P plastocyanin, फिर पी एस वन, फिर ये चलता रहेगा लगातार। जबकि नॉन साइक्लिक में हमने देखा था कि वही इलेक्ट्रॉन जो है आपके फेरेडॉक्सिन के पास चले गए थे, फेरेडॉक्सिन से इलेक्ट्रॉन आपके आगे चले जाते हैं एफ एन आर एंजाइम के पास, और उसके बाद एन ए डी पी के पास चले जाते हैं, ठीक है ना। तो ये साइक्लिक है, साइक्लिक में केवल ए टी पी बनता है, N A D P H two नहीं बनता है। तो एक बार देखें यहाँ क्या लिखा गया है। यहाँ लिखा है when only P S one is functional the electron is circulated within the photosystem And the phosphorylation occurs due to the cyclic flow. बिल्कुल सही बात है भाई, इलेक्ट्रॉन जो है वो साइक्लिकल फ्लो करते हैं और जो एटीपी फॉर्मेशन होता है वो केवल साइक्लिक फ्लो के कारण होता है। अब पॉसिबल लोकेशन ये कह रहे हैं कि भाई ये चलता कहाँ है, ये थैलेकॉइड में भी चलता है और जो आपकी स्ट्रोमा लैमेली होती है उनमें चलता है। स्ट्रोमा लैमेली आपने देखी होंगी, एक ग्रेनम को दूसरी ग्रेनम से कनेक्ट करने वाली जो होती है ना, ये इसको कहते हैं स्ट्रोमा लैमेली। फ्रेट चैनल इसमें होता है आपका कौन, पी एस वन। यहाँ आपका पी एस टू नहीं होता। तो जब यहाँ पी एस टू होता ही नहीं है तो फिर यहाँ तो केवल साइक्लिकल इलेक्ट्रॉन फ्लो ही होगा, ये आप ध्यान रखें। तो ये कह रहे हैं कि मतलब पॉसिबल लोकेशन फॉर दिस, इसके लिए जो पॉसिबल लोकेशन है वो आपकी कहाँ होगी, पी एस वन होगा, वो आपका पाया जाता है स्ट्रोमा लैमेली में। तो लिखा था वाइल द मेम्ब्रेन और lamellae of the grana have both P S one और P S two, the stroma lamellae membrane lack P S two as well as N A D P reductase enzyme. तो जो आपका स्ट्रोमा लैमेली है उसके पास ना तो एन ए डी पी को रिड्यूस करने वाला एंजाइम होता और ना ही जो है उसके पास फोटो सिस्टम सेकंड होता है, तो वहां तो साइक्लिकल ही चलेगा, ये बात आप ध्यान रखेंगे। And the excited electron doesn't pass on to N A D P plus but is cycled back to P S one complex. तो भाई इलेक्ट्रॉन जो है वापस से उसी पाथवे से घूम करके आपके कहाँ आ जाते हैं, पी एस वन के पास आ जाते हैं। And through the electron transport chain the cyclic flow hence result only in the synthesis of ATP but not N A D P H two. Cyclic flow है वो आपका केवल एटीपी बनाता है, N A D P H two नहीं बनाता है। बिल्कुल सही बात है, नहीं बनाएगा। और इसमें केवल साइक्लिकल में आपका पी सेवन हंड्रेड यानी कि आपका जो फोटो सिस्टम वन है वही भाग लेता है, फोटो सिस्टम टू भाग नहीं लेता, will not take part into this, ठीक है ना, तो ये ध्यान रखेंगे हम। Cyclic photophosphorylation also occur when only light, हमने कहा भी जब लाइट वेवलेंथ अगर आपकी 680 नैनोमीटर से ज़्यादा होंगी, अगर मान लो लाइट वेवलेंथ ही आपकी 700 की नहीं है तो फिर आपका ये कैसे होगा, ठीक है ना। तो लाइट वेवलेंथ पर डिपेंड करता है कि भाई लाइट वेवलेंथ आपकी 680 से ज़्यादा की आ रही है तो फिर आपका जो फोटो सिस्टम सेकंड है वो तो काम ही नहीं करेगा, क्योंकि वो तभी काम करता है अगर आपकी लाइट जो है वो 680 नैनोमीटर की आती है, ठीक है ना। तो दो तरह का आपका फोटोफॉस्फोरिलेशन होता है, एक साइक्लिकल फोटोफॉस्फोरिलेशन और एक नॉन साइक्लिक। नॉन साइक्लिक में आपके इलेक्ट्रॉन चले जाते हैं एक बार N A D P H two के पास, वापस नहीं आते। वहाँ आपकी दो चीज़ें बनती हैं, N A D P H two और ए टी पी। यहाँ साइक्लिक में आपकी एक चीज़ बनती है जो कि है आपका ए टी पी। ये बात आप ध्यान रखें। इससे आगे का जो आपका हेडिंग है, जो टॉपिक है, वो ये बताएगा आपको कि एटीपी का फॉर्मेशन, जो हम बात कर रहे हैं एटीपी की, एटीपी बनता है तो एटीपी कैसे बनता है, ठीक है ना, वो आप यहाँ समझेंगे कैसे एटीपी का फॉर्मेशन होता है, ठीक है। तो इसके लिए एक थ्योरी है जिसे आप कहते हैं केमी ऑस्मोटिक हाइपोथेसिस। ये केमी ऑस्मोटिक हाइपोथेसिस आपकी पीटर मिचेल ने दी थी, ठीक है ना। तो ये आप सेम टू सेम ऐसी आप माइटोकॉन्ड्रिया में जाकर भी पढ़ोगे, रेस्पिरेशन में पढ़ोगे, यहाँ ज़्यादा अच्छे से बताया गया है, वहाँ थोड़ा कम बताया है, लेकिन आप समझ जाएंगे, यहीं से ही आपको आ जाएगा कि कैसे भाई इलेक्ट्रॉन का फ्लो होता है, तो एटीपी का फॉर्मेशन कैसे होता है। तो एक बार ये थोड़ी सी थ्योरी देख लेते हैं, फिर अगले पेज पर आपको दिया गया डायग्राम वहां समझेंगे। देखा, let us now try and understand actually ATP is synthesized in the chloroplast. The chemiosmotic hypothesis has been put forward to explain the mechanism. Like in respiration, in photosynthesis too, ATP synthesis is linked to development of a proton gradient across a membrane. ये कह रहे हैं कि भाई जैसे रेस्पिरेशन में, आप रेस्पिरेशन तो आपने पढ़ा नहीं, अभी आगे पढ़ेंगे। Like in respiration, in photosynthesis too, ATP synthesis is linked to development of proton gradient across a membrane. And this time, this are, these are the membrane of thylakoid. There is a one difference through hence. Here the proton accumulation is toward the inside of the membrane, that is in the lumen. हमने कहा था, अभी आप आपको बता रहे थे कि हाइड्रोजन आयन जो होते हैं आपके, वो थैलाकॉइड के ल्यूमन में भर जाते हैं। हमने ये बात की थी कि भाई आपके हाइड्रोजन आयन जो होंगे वो थैलाकॉइड के ल्यूमन में फिट हो जाएंगे, भर जाएंगे, ठीक है ना। तो वहां उस मेम्ब्रेन में जो थैलाकॉइड की ल्यूमेन होगी, मान लो हमने कल कहा था कि भाई वाटर भी आपका टूटता है कहाँ, ल्यूमेन की साइड, और आपका प्लास्टोक्विनोन भी हाइड्रोजन कहाँ डालता है अंदर। तो आपको ये बताया गया था कि भाई एच प्लस जो है वो बहुत ज़्यादा मात्रा में आपके ल्यूमेन में बढ़ जाएंगे यहाँ पर, ठीक है। ये अगर मान लो H प्लस आपके थैलाकॉइड के ल्यूमेन में बहुत ज़्यादा हो जाते हैं तो इससे ये होगा कि आपका जो मेम्ब्रेन होगी इस थैलाकॉइड की मेम्ब्रेन पर एक तरह का प्रोटॉन ग्रेडियंट डेवलप होगा। क्या ग्रेडियंट मतलब एक साइड में आपके प्रोटॉनों की मात्रा जो है वो काफ़ी ज़्यादा हो जाएगी, दूसरी साइड पर आपके प्रोटॉन की मात्रा जो है वो कम हो जाएगी। इधर आपकी बाहर की साइड कम होगी, अंदर की तरफ ज़्यादा होगी। तो इससे क्या होगा, इस मेम्ब्रेन के ऊपर एक प्रोटॉन ग्रेडियंट बन जाएगा, जो आपको यहाँ लिखा गया है कि भाई development of a proton gradient occur, यानी कि एक मेम्ब्रेन के एक तरफ, एक मेम्ब्रेन पर आपका प्रोटॉन ग्रेडियंट बन जाएगा, ठीक है ना। लेकिन यहाँ जो मेम्ब्रेन इस टाइम है ये आपकी थैलाकॉइड की मेम्ब्रेन है, क्लोरोप्लास्ट की मेम्ब्रेन है, जबकि माइटोकॉन्ड्रिया की मेम्ब्रेन, माइटोकॉन्ड्रिया में माइटोकॉन्ड्रिया की मेम्ब्रेन होती है, ठीक है। Here the proton accumulation is toward the inside of the membrane, यानी ल्यूमेन में आपके प्रोटॉन बढ़ जाते हैं। जबकि आप रेस्पिरेशन जब पढ़ोगे तो वहां आप देखोगे कि जो आपके प्रोटॉन भरेंगे, देखो बिना प्रोटॉन या प्रोटॉन ग्रेडियंट के तो एटीपी नहीं बनने वाला है, तो ध्यान रखें।
जबकि रेस्पिरेशन में आप पढ़ोगे कि भाई proton accumulate in the intermembranous space, proton आपके इंटरमेम्ब्रेनस स्पेस में जा करके फिल हो जाएंगे, भर जाएंगे माइटोकॉन्ड्रिया के। तो ये आप माइटोकॉन्ड्रिया में जा करके जानोगे बात, ठीक है ना। तो नेक्स्ट लिखा है कि let us understand what cause the proton gradient, कैसे आपका प्रोटॉन ग्रेडियंट बनता है ये हम देखेंगे। We need to consider again the process that take place during the activation of electron and their transport determine the step that cause a proton gradient to develop. मतलब जो पीछे हमने पढ़ा था कि इलेक्ट्रॉन का ट्रांसपोर्ट कैसे कैसे होता है, उसी को थोड़ा सा आपको देखना पड़ेगा, जिससे आप प्रोटॉन ग्रेडियंट कैसे डेवलप होता है, प्रोटॉन कैसे फिल होते हैं, ये समझ पाओगे। तो इन्होंने लिखा कि भाई since splitting of the water molecule, water molecule जब टूटता है takes place in the inner side of the membrane. हमने बताया था कल आपको कि जो मेम्ब्रेन है थैलेकोइड की, ये मान लो थैलेकोइड आपकी है एक, इस मेम्ब्रेन में थैलेकोइड की यहाँ पर आपका मान लीजिए पी एस टू है, ये आपका पी एस टू है, फोटो सिस्टम सेकंड है मान लो ये, ठीक है। इस मेम्ब्रेन में फोटो सिस्टम सेकंड तो प्रोटीन के साथ क्लोरोफिल का अरेंजमेंट है, आप समझिए क्या है, सारे जो पिगमेंट वगैरह हैं आपके, एल एच सी वगैरह हैं, वो यहाँ मेम्ब्रेन प्रोटीन के साथ अटैच है, उन्होंने एक सिस्टम बनाया that is called as a photosystem second. उसके इनर साइड पर, इधर मेम्ब्रेन की साइड पर, यहाँ आपको पता है जब फोटो सिस्टम के पास इलेक्ट्रॉन की कमी हो जाती है तो इलेक्ट्रॉनों की कमी को पूरा करने के लिए वो वाटर मॉलिक्यूल टूटता है। वाटर मॉलिक्यूल टूटने से आपके एच प्लस निकलते हैं, वो आपके यहाँ पर फिल हो जाएंगे, ये आपको पता है। यहाँ लिखा गया है यही कि भाई since splitting of the water molecule takes place on the inner side of the membrane, the proton of hydrogen ion that produced by the splitting of water accumulate within the lumen. तो बिल्कुल सही बात है भाई, ल्यूमेन में आपके H plus बढ़ जाएंगे, ठीक है। नेक्स्ट पॉइंट देखते हैं, नेक्स्ट क्या है। नेक्स्ट आपको एक डायग्राम दिया गया है, पहले आप इस डायग्राम को समझ लें, फिर आप आगे थ्योरी पर चलते हैं, थोड़ा सा इसको समझ लें। देखो यहाँ आपको दिया है पी एस टू, ये आपका फोटो सिस्टम सेकंड है। फोटो सिस्टम सेकंड का रिएक्शन सेंटर है पी सिक्स एटी, ये आप देख रहे हो यहाँ पर। हुआ ये है कि इलेक्ट्रॉन लाइट आती है, लाइट एनर्जी आने से इलेक्ट्रॉन आपके प्लास्टोक्विनोन के पास जाते हैं, जो कि आपका मेम्ब्रेन के अंदर मिलता है। मेम्ब्रेन में मोबाइल होता है, इधर उधर चल सकता है मेम्ब्रेन के साथ, मेम्ब्रेन में अंदर चल सकता है। जब लाइट एनर्जी आती है, इलेक्ट्रॉन का ट्रांसपोर्ट होता है, इलेक्ट्रॉन आपके प्लास्टोक्विनोन के पास जाते हैं। प्लास्टोक्विनोन आपका स्ट्रोमा से, स्ट्रोमा की साइड से हाइड्रोजन उठाता है और रिड्यूस होकर के प्लास्टोक्विनॉल बनाता है, पी क्यू एच टू बनाता है। रिड्यूस रिडक्शन के बाद आपका क्या बनाता है, प्लास्टोक्विनॉल और पी क्यू एच टू बनाता है। फिर आपका P Q H two further वो इलेक्ट्रॉन आगे साइटोक्रोम बी सिक्स एफ को ट्रांसपोर्ट करता है, कल हमने पढ़ा था लास्ट क्लास में।
और वो इलेक्ट्रॉन आपके जब आगे जाते हैं तो होता ये है कि जो इसके पास हाइड्रोजन है, जो इसने बाहर स्ट्रोमा से ली है, वो हाइड्रोजन आपकी ल्यूमेन में डाल दी जाती है, यहाँ अंदर, इसके अंदर डाल दी जाती है, ठीक है। तो इससे क्या होगा, ल्यूमेन में आपके हाइड्रोजन की मात्रा ज़्यादा होने लगेगी, ठीक है, ज़्यादा होती रहेगी as compare to the outer side. तो स्ट्रोमा में आपकी हाइड्रोजन लो हो जाएगी, क्योंकि देखो बाहर से हाइड्रोजन आपकी उठा के अंदर डाली जा रही है। दूसरा आप देख सकते हो स्ट्रोमा के साइड पर आप क्या देख रहे हो कि आपका NADP प्लस जो है ये हाइड्रोजन लेकर के NADPH2 बनाता है, ठीक है ना। तो यहाँ इसकी वजह से भी हाइड्रोजन कम हो रही है, और ये भी अंदर डाल रहा है तो इसकी वजह से भी हाइड्रोजन आपकी कम होती है। तो अब क्या होगा, अब इलेक्ट्रॉन आपके आगे चले जाएंगे प्लास्टोसाइनिन के पास। प्लास्टोसाइनिन आप कहाँ देख रहे हो, मेम्ब्रेन के अंदर की तरफ देख रहे हो। ये मेम्ब्रेन है आपके, मेम्ब्रेन के इनसाइड में आपको दिख रहा है प्लास्टोसाइनिन, अंदर की तरफ दिख रहा है। फिर आपका प्लास्टोसाइनिन से इलेक्ट्रॉन चला गया पी एस वन के पास, और पी एस वन ने इलेक्ट्रॉन फेरेडॉक्सिन को दिए, फेरेडॉक्सिन ने आपके इस एंजाइम को दिए, फेरेडॉक्सिन NADP रिडक्टेज एंजाइम को दिए, इसने NADP का रिडक्शन कर दिया, रिड्यूस करके NADPH बना दिया। ये आपका स्ट्रोमा के साइड पे बना है, आप देख सकते हो कहाँ बना है, स्ट्रोमा में, ठीक है। अब आप एक बात समझो कि जो हाइड्रोजन आपके अंदर भर रही है, हाइड्रोजन आपके अंदर फिल हो रही है काफ़ी ज़्यादा, तो इसकी वजह से इस मेम्ब्रेन में अंदर ल्यूमेन में हाइड्रोजन आपके ज़्यादा हो जाते हैं। तो थैलेकॉइड की मेम्ब्रेन में ही आपको एक एंजाइम मिलता है, इसका नाम होता है एटीपी सिंथेज। ये आपका क्या है, एटीपी सिंथेज एंजाइम थैलेकॉइड की मेम्ब्रेन में लगा रहेगा, ठीक है। इस मेम्ब्रेन पर आपका प्रोटॉन ग्रेडियंट डेवलप हो जाएगा, एक इलेक्ट्रोकेमिकल पोटेंशियल ग्रेडियंट डेवलप हो जाएगा। क्यों भाई? क्योंकि मेम्ब्रेन में एक साइड पर H प्लस ज़्यादा है, एक साइड पर कम है, तो भाई प्रोटॉन आपके अंदर ज़्यादा है। तो वो प्रोटॉन आपके इस एंजाइम एटीपी सिंथेज से निकलकर जब आपके बाहर आते हैं तो इसकी दो यूनिट होती है, एक होती है सी एफ ज़ीरो जो कि मेम्ब्रेन में अंदर फंसी होती है, एक होती है सी एफ वन जो बाहर निकली हुई होती है। तो इसकी जो बाहर वाली यूनिट है, जब आपके प्रोटॉन इसके अंदर से निकल कर आते हैं तो बाहर वाली यूनिट में कन्फर्मेशनल चेंजेस होते हैं। उन चेंजेस के कारण एडीपी और फॉस्फेट, इनऑर्गेनिक फॉस्फेट आपस में जुड़ करके, एडीपी और पीआई आपस में जुड़ के आपके एटीपी का फॉर्मेशन करते हैं। एडीपी पीआई आपस में जुड़ के आपके एटीपी का फॉर्मेशन करते हैं, ठीक है ना। दोबारा ध्यान से देखो, वाटर टूट रहा है इलेक्ट्रॉन की कमी पूरी करने के लिए, वाटर टूटने से हाइड्रोजन अंदर भरेगी, ऑक्सीजन चली जाएगी एटमॉस्फेयर में, इलेक्ट्रॉन आगे चले जाएंगे। प्लास्टोक्विनोन ने भी हाइड्रोजन जो है स्ट्रोमा से उठाकर अंदर डाल दी, एनएडीपी ने भी हाइड्रोजन यूज करके खत्म कर दी, तो बाहर हाइड्रोजन कम हो जाएगी, अंदर हाइड्रोजन की मात्रा ज़्यादा हो जाएगी, जिसकी वजह से ग्रेडियंट डेवलप हो जाएगा, हाई टू लो हो जाएगा। तो हाई टू लो मतलब प्रोटॉन हाई टू लो जाएंगे ही, और उस एनर्जी से जो आपकी एटीपी सिंथेज एंजाइम की आउटर यूनिट है इसमें कन्फर्मेशनल चेंजेज आते हैं, उन चेंजेज के कारण आपका एडीपी पीआई जुड़ करके एटीपी का फॉर्मेशन करते हैं। ये बात आप ध्यान रखें। इस तरह बनता है आपका एटीपी।
तो हम कहते हैं कि भाई आपका जो साइक्लिक इलेक्ट्रॉन फ्लो है उसमें आपके इलेक्ट्रॉन घूम के प्लास्टोक्विनोन के पास आते हैं। प्लास्टोक्विनोन के पास आएंगे तो प्लास्टोक्विनोन बाहर से अंदर हाइड्रोजन को डालेगा, हाइड्रोजन अंदर आएगी तो एक हाइड्रोजन, दो हाइड्रोजन अगर इधर से इधर निकलती हैं तो एक एटीपी का फॉर्मेशन होता है। तो हम इनडायरेक्टली ये मान लेते हैं कि जब हमारी इलेक्ट्रॉन प्लास्टोक्विनोन से होकर निकलेंगे तो हाइड्रोजन अंदर आएगी ही, ठीक है ना, वो हाइड्रोजन अंदर आएगी वो आपकी इस एटीपी सिंथेस से बाहर जाएगी तो एटीपी का फॉर्मेशन होगा। तो इसलिए हम ये समझते हैं कि इनडायरेक्टली आपका एटीपी का फॉर्मेशन इलेक्ट्रॉन के फ्लो के कारण हो रहा है। इलेक्ट्रॉन का फ्लो होगा तो आपके थैलाकॉइड के ल्यूमेन में प्रोटॉन बढ़ेंगे, प्रोटॉन बढ़ेंगे तो प्रोटॉन आपके बाहर आएंगे तो एटीपी का फॉर्मेशन होगा। तो इसलिए आपका नॉन साइक्लिक और साइक्लिक दोनों ही तरह के इलेक्ट्रॉन फ्लो में आपका एटीपी का फॉर्मेशन होता है। दूसरा स्टेप यहाँ लिखा है कि as electron move through the photosystem, जैसे इलेक्ट्रॉन फोटोसिस्टम से मूव करते हैं, proton are transported across the membrane, proton membrane के आर पार भेजे जाते हैं। And this happen because the primary acceptor of the electron which is located outward the outside of the membrane transfer the electron not to an electron carrier. यानी ये प्लास्टोक्विनोन की बात कर रहे हैं, प्लास्टोक्विनोन एक इलेक्ट्रॉन कैरियर तो है ही है, बट हाइड्रोजन कैरियर भी है। इलेक्ट्रॉन तो लेता ही है पर हाइड्रोजन भी लेता है। And hence this molecule remove a proton from the stroma, और ये मॉलिक्यूल आपका स्ट्रोमा से क्या रिमूव कर देता है, प्रोटॉन को रिमूव कर देता है। While transporting an electron, while transporting an electron, एक इलेक्ट्रॉन अगर जाता है तो एक ही प्रोटॉन अंदर आएगा, दो जाएंगे तो दो proton. When this molecule passed on its electron to the electron carrier on the inner side of the membrane, the proton is released into the inner side of the membrane. हमें पता है प्रोटॉन आपके अंदर भर जाएंगे ल्यूमेन में। नेक्स्ट है the NADP reductase enzyme is located on the stroma side. ठीक है ना, ये कह रहे हैं कि भाई आपका हाइड्रोजन जो है वो ल्यूमेन में ज्यादा क्यों हो रहा है। अरे एनएडीपी रिडक्टेज भी बाहर की साइड है, स्ट्रोमा की तरफ है, वो भी क्या कर रहा है, हाइड्रोजन को खत्म कर रहा है, NADPH2 बनवा रहा है। अलोंग विद इलेक्ट्रॉन के साथ साथ अगर हम देखें तो इलेक्ट्रॉन तो इसने लिया ही है पीछे से, साथ ही इसने स्ट्रोमा से हाइड्रोजन भी ले लिया है ये, और उसके साथ बना दिया NADPH2। तो इससे हमारा स्ट्रोमा में हाइड्रोजन की कमी हो जाएगी, ठीक है ना। तो यहाँ जैसे लिखा है कि भाई along with the electron that come from the acceptor of the electron PS1, proton are necessary for the reduction of NADP plus to NADPH2. This proton are removed from the stroma. बिल्कुल सही बात है, स्ट्रोमा से ही प्रोटॉन वो हटाए जाएंगे। ओके, ये समझ गए होंगे आप बिल्कुल कि हाइड्रोजन जो है आपका कैसे कहाँ से कहाँ गया, क्यों भर गया अंदर, ल्यूमेन में ज़्यादा क्यों हो जाता है। नेक्स्ट दिया है कि hence within the chloroplast proton in the stroma decreases, proton stroma में कम हो रहे हैं, वाइल द ल्यूमेन में भर रहे, lumen in the is accumulation of proton, lumen में आपका प्रोटॉन का एक्युमुलेशन हो रहा है। This create a gradient, इसकी वजह से क्या होगा, एक ग्रेडियंट डेवलप होगा across the membrane as well as the measurable decrease in the pH of lumen. pH lumen की गिर जाएगी, घट जाएगी, क्योंकि अंदर क्या होगा आपका ल्यूमेन में आपका प्रोटॉन बढ़ेंगे, प्रोटॉन बढ़ना मतलब पीएच का कम होना।
Why are we so interested in proton gradient? तो ये कह रहे हैं कि भाई प्रोटॉन ग्रेडियंट हम क्यों चाहते हैं, बिल्कुल सही बात है। प्रोटॉन ग्रेडियंट जब बनेगा तभी तो हाइड्रोजन आपके उधर से इधर आएँगे। And this gradient is important because the breakdown of the gradient. अगर ग्रेडियंट टूटता है, ग्रेडियंट टूटने का मतलब होता है हाई से लो की तरफ आना, and that lead to the synthesis of ATP, उसकी वजह से आपके एटीपी का फॉर्मेशन होता है। And the gradient is broken down due to the movement of proton. Gradient आपका टूटे कैसे? प्रोटॉन के मूवमेंट के across the membrane, that is high to low, यानी ल्यूमेन टू स्ट्रोमा। आपके प्रोटॉन स्ट्रोमा की तरफ आएँगे ल्यूमेन से, उससे आपका ग्रेडियंट जो है वो ब्रेक डाउन हो जाएगा। और जब इन आपके प्रोटॉन एटीपी सिंथेज एंजाइम से निकल कर आए तो एटीपी का फॉर्मेशन होता है across the membrane to the stroma through the transmembrane channel of the CF0, the ATP synthase. The ATP synthase enzyme consists of two part. One called CF0 is embedded, वो अंदर धसा हुआ होता है थैलाकॉइड के, तो ट्रांसमेम्ब्रेन चैनल बनाता है that carried out facilitated diffusion of the proton across the membrane. भाई अगर आपके प्रोटॉन डायरेक्टली तो प्रोटॉन आपके आ ना पाते उधर से, उनके लिए क्योंकि वो चार्ज है, उन पर चार्ज है, तो प्रोटॉनों को ट्रांसपोर्ट करने के लिए आपका जो सी एफ जीरो जो यूनिट है आपकी एटीपी सिंथेज की, वो आपकी फैसिलिटेटेड डिफ्यूजन कराती है, जिसकी वजह से प्रोटॉन निकल कर आते हैं, ठीक है ना। And the outer portion is called C F one and protrude on the outer surface of thylakoid membrane. On the side the face the stroma. The breakdown of gradient provide enough energy to cause a conformational change. जो आपका ग्रेडियंट टूटा है, ग्रेडियंट का ब्रेकडाउन हुआ है, वो आपकी सी एफ वन जो यूनिट है उसमें कन्फर्मेशनल चेंज करने में बहुत है, उतना उतनी एनर्जी देता है वो ग्रेडियंट टूटना। ट्रांसपोर्ट ऑफ प्रोटॉन से जो एनर्जी मिलती है वो आपकी सी एफ वन में कन्फर्मेशनल चेंज करती है। सी एफ वन यूनिट आपकी ए डी पी पी आई को जोड़कर रखती है अपने ऊपर और वहां पर वो एटीपी का सिंथेस कर देती है, and which make the enzyme synthase several molecule of energy packed ATP. दो हाइड्रोजन जब आपके मूव करते हैं तो आपका एक एटीपी का फॉर्मेशन होता है, ऐसा NCERT में लिखा गया है, ठीक है ना, आप NCERT से फॉलो करेंगे। तो नेक्स्ट दिया है कि chemiosmosis require a membrane a proton pump. भाई कीमियोस्मोसिस में क्या चाहिए? मेम्ब्रेन चाहिए होती है, एक प्रोटॉन पंप चाहिए होता है लाइक सी एफ जीरो, आ प्रोटॉन ग्रेडियंट चाहिए होता है, एटीपी सिंथेज एंजाइम चाहिए होता है। Energy use to pump proton across a membrane to create a gradient और हाई कंसंट्रेशन ऑफ प्रोटॉन। यानी कि भाई ऐसा है कि आपकी जो मेम्ब्रेन होती है, थैलाकॉइड की जो मेम्ब्रेन है, उसमें कुछ प्रोटॉन पंप मिलते हैं जो कि आपके स्ट्रोमा से उठा करके हाइड्रोजन को ल्यूमेन में डालते रहते हैं within the thylakoid lumen. ATP synthase has a channel that allow diffusion of proton back across the membrane. ATP synthase वो चैनल है जिससे कि प्रोटॉन आपके ल्यूमेन से वापस स्ट्रोमा में आ जाते हैं। This release enough energy to activate the ATP synthase enzyme and catalyze the formation of ATP. वही सेम बात बार बार लिख रहे हैं कि ग्रेडियंट अंदर बन जाता है, मतलब अंदर हाई हो जाते हैं। हाई करने के लिए कुछ मेम्ब्रेन्स के अंदर प्रोटॉन पंप भी होते हैं जो कि बाहर से स्ट्रोमा से उठा करके अंदर डाल देते हैं हाइड्रोजन को। तो पंप आपके एनर्जी यूज करके ही करते हैं ऐसा, तो ये तो ध्यान रखना, ठीक है। और मतलब ये कह रहे हैं कि भाई ये एक तरीका तो ये था कि पी क्यू से हाइड्रोजन आ रहे थे, वाटर टूट रहा था, ये तो सही था, लेकिन मेम्ब्रेन में कुछ पंप होते हैं जो H प्लस को बाहर से अंदर भेजते हैं जिससे ग्रेडियंट बन जाए। और फिर ग्रेडियंट टूटता कैसे है कि जब वो आपका एटीपी सिंथेज जो होता है उससे होकर आते हैं कौन, हाइड्रोजन आयन बाहर, ठीक है ना। उससे आपका क्या फॉर्म होता है, एटीपी का फॉर्मेशन होता है। तो यही यहाँ पर बताया गया है, आपको एक बार दो बार तीन बार रीड करोगे तो आ जाएगा। नेक्स्ट लिखा है कि along with the NADPH produced by the movement of electron, the ATP will be used immediately in the biosynthetic pathway. यानी जो आपका फूड का फॉर्मेशन है, कार्बन साइकिल है, जो डार्क साइकिल है, डार्क रिएक्शन है, केल्विन साइकिल है, वहाँ आपका एटीपी भी यूज होगा और आपका NADPH2 भी यूज होगा। That is taking place in the stroma, responsible for fixing CO2 and synthesis of sugar. तो वहाँ आपका एटमॉस्फेरिक कार्बन को फिक्स किया जाएगा और शुगर्स का फॉर्मेशन किया जाएगा, कार्बोहाइड्रेट का फॉर्मेशन किया जाएगा, ठीक है। तो दो चीज़ें बनती हैं, NADPH2 और एटीपी। यहाँ पर कैसे एटीपी फॉर्म होता है ये भी आपने समझ लिया है ढंग से, अच्छे से। एक दो बार इसको पढ़ोगे तो आपको आ जाएगा, काफ़ी अच्छा टॉपिक है। तो आज के लिए इतना ही करते हैं, नेक्स्ट क्लास में हम शुरू करेंगे कि आपका जो एटीपी और NADPH2 बना है ये स्ट्रोमा में किस तरह से कहाँ पर यूज होगा, यानी हम डार्क रिएक्शन को पढ़ने वाले हैं, बायोसिंथेटिक फेज को पढ़ने वाले हैं। तो आज के लिए इतना ही, थैंक यू.
आज की वीडियो में दोस्तों इतना ही। आगे की वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और ये घंटी वाला बटन दबा दीजिएगा ताकि आपको नोटिफिकेशन मिलते रहें। Thank you so much.